इरान की सेना की ब्रांच IRGC यानी Islamic Revolutionary Guard Corps को युक्रेन की तरह स्वीडन भी आतंकी संगठन मानेगा इससे पहले युक्रेन की संसद ने IRGC के खिलाफ प्रस्थाव पारित कर से आतंकी संगठन करार दिया था जिसके बाद स्वीडन भी युक्रेन की रहा पर चलने की तयारी में है वो भी इरान की सेना की ब्रांच IRGC यानि इस्लामिक रिव्लूशनरी गार्ड कोर को आतंकी संगठन का दरजा देगा माना जा रहा है कि युक्रेन के बाद स्वीडन का ये फदम यूरप के कई देशों की प्लानिंग का एक हिस्सा है और वो नहीं चाहते कि इरान अपने खतरनाक शाहिद 136 ड्रोन समेथ दूसरे हतियार पुतिन की सेना को दे उनका आरोप है कि इरान के घातक हतियारों के वज़े से ही युक्रेन में सैकणों लोगों की जान गई इसी वज़े से वो इरान पर दबाव बनाने की कोशिश में है इधर पाकिस्तान में शहबास सरकार के फैसले के बाद वहां के बाजार रात के आठ बचते ही अंधेरे में डूप जाएंगे क्योंकि दावा है कि आर्थिक और राजनीतिक संकट से जूज रहे पाकिस्तान में बिजली की भारी किल्लत हो गई है जिस पर काबू पाने के लिए पाकिस्तान की सरकार कई तरह के उपाये कर रही है पाकिस्तान के मीडिया के मताबिक बिजली संकट से निपटने के लिए शहबास सरकार ने एक जुलाई से सभी बाजारों और दफ्तरों को रात में 8 बजे के बाद बंद रखने का आदेश दे दिया अगर ऐसा हुआ तो रात के 8 बचते ही पाकिस्तान के बाजार अंधेरे में डूप जाएंगे अनकि पाकिस्तान के व्यापारियों ने शहबाज सरकार के इस वैसले के खिलाफ विरोध जताया उनका कहना है कि सरकार पहले भी इस तरह के कई वैसले ले चुकी है लेकिन उनसे बिजली संकट का कोई भी समाधान नहीं निकला इधर आर्थिक कंगाली से जूज रहे पाकिस्तान ने नियॉयॉक में बना अपना एक होटेल किराये पर देने का फैसला कर लिया दावाई ये किये जा रहा है कि पाकिस्तान के पास फिलाल अपने दूतावाज चलाने तक के पैसे नहीं बचे है और इसलिए वो अपनी संपत्यां बेच कर या किराये पर दे कर पैसे का अंतिजाम करना चाहते हैं पाकिस्तान के मीडिया में जबी खबरों के मताबिक पाकिस्तान के सरकार ने न्यूयॉक में बने अपने मशूर होटेल रूजविल्ट को तीन साल के लिए किराये पर देने की डील फाइनल की है इस डील से पाकिस्तान को 22 करोड डॉलर यानी भारते रुपेव में खरीब 1750 करोड रुपे मिलेंगे इस डील के मताबिक न्यूयॉक शहर प्रशासन पाकिस्तान के होटेल को तीन साल तक चलाएगा और बाहर से आने वाले लोगों को सुवधाय मोहिया कराएगा इधर अमेरिकी वायुसेना के एक पूर अधिकारी ने दावा किया कि अमेरिका के पास कई UFO यानी अनइडिटिफाइट फ्लाइंग आपजेक्ट मौजूद है और उन्हें एक इंटिव्यू में ये दावा किया इस बीच अमेरिकी वायुसेना के पूर्व अधिकारी डेविड चार्ल्स ने ये दावा कर हरकंप मचा दिया कि जमीन पर उत्रे कुछ UFO ढूंडने में अमेरिका को काम्याबी मिल गई जिने अमेरिका ने कहीं छिपा दिया यही नहीं उन्होंने यहां तक दावा कर दिया कि कुछ UFO हादसे का शिकार भी हुए जिनका मलबा एकठा कर अमेरिका ने रिसर्ज भी की इधर तुर्की के राज़पती रेजिप तैयब अर्दोवान के पोस्टर पर अदॉल्फ हिटलर जैसे मूचे मनाने पर एक नावालिक लड़की को जेल में डाल दिया गया पश्चिमी मीडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की में हाल के दिनों में राज़पती चुनाव हो है और इसे इसी दौरान प्रचाट के लिए एर्दोवान के कई पोस्टर लगा गये थे और आरोप है कि तुर्की के राज़पती रजपतेयब एर्दोवान के इसी पोस्टर पर 16 साल के एक लड़के ने कलम से हिटलर की मूचे मना दी साथी ये भी आरोप है कि उसने पोस्टर पर आपती जनक बाते भी लिग दी बताये गया कि जहां एर्दोवान के पोस्टर लगे थे उस जगह पर लगे सीसी टीवी कैमरे की मदद से नावालिक लड़के की पहचान कर ली गई और उसे गिरफतार कर लिया गया दावा है कि पुलिस की पूश्टाच में उसने बोस्टर मन मूचे मनाने की बात पुबूल कर ली जिसके बाद जुवनाइल कोट ने उसे राष्टपती अर्दोवान के अपमान का दोशी पाया और जेल भेजने का आदेश दे दिया